नमस्कार दोस्तों, मेरा एक छोटा सा लक्षे था 500 सब्सक्राइबर्स का, आप लोगों ने उसे पूरा किया, उसके लिए हृदय से धन्यवाद, अब मेरा अगला लक्षे है 1000 सब्सक्राइबर्स का, उमीद है आप मेरा पहले की तरह ही प्रोचाहन करेंगे, अगर आपने चानल को सब्सक्राइब करें, और अगर आपने सब्सक्राइब किया है और मेरी पढ़ी हुई कहानिया पसंद आ रही है, तो अपने मित्रों के साथ मेरे चानल का लिंक साजा करके उनको सब्सक्राइब करने के लिए प्रेरित करेंगे, आए सुनते हैं हरी शंकर परसाई के लिखे व्यंग्य चर्बी, गंगा जल और एकात्मता यग्य साधो तुम पूछोगे कि गुरु ये मामला क्या है? चर्बी, गंगा जल और यग्य देखो, ये आगामी चुनाव के लिए कार्यक्रमों का घोषणा पत्र है अब तुम कहोगे कि गुरु चुनाव घोषणा पत्र में तो दुनिया भर में इस तरह की चीजें होती हैं आर्थिक नीती उत्पादन की योजना क्रिशी विकास, विज्ञान और तकनीक, सामाजिक सुधार, गरीबी दूर करने के उपाई, विदेश नीती वगेरा, मगर ये क्या घोषणा पत्र है चरबी, गंगाजल और यग्य साधो दूसरे देशों की बात छोड़ो, ना वहां भगवान पैदा हुए, न इतने देवी देवताओं ने अवतार लिया, ना वहां स्वर्ग जाने के इतने रास्ते हैं, ना वहां इतने धर्म मूढ हैं इसलिए वहां लंबे चोड़े प्रोग्राम बनते हैं हमारा मामला दूसरा है, रास्ता सीधा है, यहां सिर्फ भगवान को अवतार लेना है और धर्म की स्थापना करना है बस, चमतकार से सब सुखी और सम्रिद्ध हो जाएंगे दूध दही की नदियां बहेंगी यहां भगवान अवतार लेने को तैयार है, ठीक वक्त की तलाश में है अगर जनता पार्टी सरकार 1982 तक रहती तो भगवान अवतार ले लेते, पर चरंट सिंग ने वह सरकार गिरा कर भगवान को अवतार लेने से रोक दिया, अब चरंट सिंग को घल्ती समझ में आ गई, अब चरंट सिंग अटल बिहारी वाजपई के साथ मिलकर भगवान के अवतार की भूमिका बना रहे हैं, साधो यूं तो भगवान अवतार की तैयारी जनता सरकार ने 1978 में शुरू कर दी थी जब उसने विदेशों से गाय की चर्बी के आयात को खोल दिया था तब भगवान के अपने दूत धर्म के रक्षक जनसंग वाले सरकार में थे उन्हें पाप बढ़ाना था क्योंकि पाप बढ़े बिना भगवान अवतार नहीं लेते अंदाज है कि तभी से वनस्पती घी में गाय की आयातित चर्बी मिल रही है मगर मोहन धारिया कहते हैं कि तब नहीं मिलाई गई क्योंकि वहां महंगी पड़ती है अब मिलाई जा रही है जब दिल्ली की एक फर्म को इस मामले में पकड़ा गया पकड़े जाने का ये अर्थ नहीं है कि सिध्ध हो गया मगर विपक्षी आरोप लगा रही है कि इस अधर्मी कॉंग्रेस सरकार के राज में वनस्पती घी में गाय की चर्बी मिलाई जा रही है जवाब में कॉंग्रेसी कहते हैं 1977 के पहले तक जब हमारी सरकार थी तब गाय की चर्बी आयात की सामान्य सूची में नहीं थी गौभक्त जनसंगिया वाली जब जनता सरकार बनी तब गाय की चर्बी के आयात की छूट दे दी गई पाप इन दक्षन पंथी विपक्षिया के सिर पर है इन्हीं ने गौ माता की चर्बी बुलवाई और इन्हीं ने वनस्पती घी में मिलाने दी धर्म भ्रष्ट इन्हों ने किया अब साधो सवाल ये उठता है कि सन 1978 में एका एक ऐसी कौन सी जरूरत आ पड़ी थी कि चर्बी के आयात की छूट देनी पड़ी उसके पहले भी तो बिनाईस चर्बी के काम चल रहा था क्या तब वनस्पती घी बनाने वालों से सौदा पट गया था क्या उनकी सरकार पर इतना दभाव था कि गौभक्त संगियों को भी गाई की चर्बी बुलाने की छूट देनी पड़ी साधो, कॉंग्रेस और भारतिय जन्ता पार्टी वाले राष्ट्रिय मोर्चे में ये विवाद जोर पर है तुम्हारी सरकार में वनस्पती में गाई की चर्बी मिल रही है जवाब गाई की चर्बी बुलाने की छूट तुमने दी थी जवाब मगर हमारे शासन में चर्बी नहीं मिलाई गई जवाब जूट है मिलाई जाती थी पर तुमने पकड़ी नहीं हमने मिलावट पकड़ी जवाब तुमने मिलावट पकड़ी तो पाप तुम्हारे सिर पर तुमने हिंदुओं का धर्म भरष्ट किया कोई हिंदू तुम्हें वोट नहीं देगा, जो तुम्हें वोट देगा वह नर्क जाएगा, गौम आता उसे वैतर्णी पार नहीं कराएगी। साधो इस विवाद में चाहे जो जीते, बहुत से परिवारों में इस दिवाली पर पकवान नहीं बने। साधो इसी चर्बी के साथ कार्यक्रम लगा है, विश्व हिंदू परिशद का एकात्मक्ता यग्य, ये धर्म की चर्बी है, जिसे देश में ही निकाल कर राजनीती में मिलाया जा रहा है। काईया सामप्रदाइक राजनेता जानते हैं इस देश का मूढ आदमी न अर्थ नीती समझता न योजना न विज्ञान न तकनीक न विदेश नीती। वह समझता है गौमाता, गौहत्य, चर्बी, गंगाजल, यग्य, वह मध्ययुग में जीता है और आधुनिक लोकतंत्र में आधुनिक कार्यक्रम पर वोट देता है। इस असत्य, मूढ, मध्ययुगीन जन पर राज करना है तो इसे आधुनिक मत होने दो। इसे गौमाता, गंगाजल, यग्य और रत में उलजाए रखो। तो साधो, विश्व हिंदू परिशद की योजना है एकात्मकता यग्य। विश्व हिंदू परिशद क्या है? एक ही ब्रह्म की माया के कई रूपों में एक रूप है ये। वह ब्रह्म कौन है? वह ब्रह्म है हिंदू सांप्रदाइक्ता और पुनरुथानवाद। इस ब्रह्म का कारोबार संग देखता है। इस ब्रह्म की माया के दूसरे नाम है भारतिय जनता पार्टी, अखिल भारतिय विद्यार्थी परिशद, विवेकानंद शिला समारक, कुछ हद तक अर्विंद आश्रम, कल्यान आश्रम, महिला सम्मान आंदोलन, गिरिजन कल्यान संग। किसी का कल्यान नहीं छूटा इस माया से, विद्वानों के कल्यान के लिए दीन दयाल उपाध्या इशोध संस्थान है, भारतिय विद्वत परिशद है, मजदूरों के लिए भारतिय मजदूर संग है, तो साधो एकात्मक्ता यग्य भारत यात्रा के रूप में होगा, ये प्रवचन होगे उत्तर से दक्षिन और पूर्व से पश्चिम तक ये यात्रा होगी पश्चिम में यात्रा सोमनाथ तक ये याद दिलाने के लिए होगी कि सोमनाथ को महमूद गजनवी ने लूटा था ये बात भुला दी जाएगी कि गजनवी के मार्ग दर्शक हिंदू थे आधे सिपाही हिंदू थे सोमनाथ के महंतों ने गजनवी से सौधा बाजी करनी चाही थी साधो ये एकात्मक्ता यग्य कहलाएगा ताम जाम वाला किन में एकात्मक्ता? किसलिए एकात्मक्ता? कौन सा संकट आ गया देश पर? अभी क्या एकता नहीं है? तीन लड़ाईया इस देश ने 1947 से लड़ी? क्या किसी लड़ाई में एकता की कमी थी? कोई भारतिय या कोई तपका क्या शत्रू से मिल गया था? ये किन की एकात्मक्ता है? इसका उदेश्य क्या है? देखो ये सब सवाल पापी पूछते हैं, तुम साधू हो इतना समझ लो कि जो लोग देश को धर्म, संप्रदाय, वर्ण के आधार पर बांटने वाले हैं, वही लोग एकात्मक्ता यग्य कर रहे हैं। चोर पुलिस की वर्दी पहन कर गश्त लगाते हैं, ऐसा एकात्मक्ता यग्य है ये, ये जनता को अंधविश्वासी, धर्मांध, अवैज्यानिक, मूढ, संकीर्ण, सांप्रदायक, दुवेश्पूर्ण रखकर एक सांप्रदायक पार्टी को वोट दिलाने का अभियान ह अब तुम समझ गए होगे, रत में गाय की चरवी और गंगा जल दोनों रखे हैं, इसके साथ अटल बिहारी वाजपाई और चरंड सिंग के चरवी विरोधी एक दिन के उपवास का पुण्य है ये यग्य वास्तव में इलेक्शन मैनिफेस्टो यानि चुनाव घोषना पत्र है, ये 15 नवंबर 1983 से जारी किया जाएगा मगर साधो यग्य शुरू होने के पहले विग्न पढ़ गया, दो पीठों के शंकराचार्य स्वामी स्वरूपानंद ने इसका विरोध किया है ऐसे यग्य का विधान कहीं प्राचीन वेद शास्त्रों में नहीं है, उन्होंने ये भी घोषना की है कि कोई शंकराचार्य इसमें भाग नहीं लेगा मगर साधो एकात्मता यग्य होगा, ये धर्म नहीं, राजनीती है, मैंने कहा ही है शुरू में कि आगामी चुनाव, चर्बी और गंगा जलका होगा शुरूताओं, ये लेख हरिशंकर परसाई ने 21 नवंबर 1983 में लिखा था साधो, राजीव गांधी व्यावहारिक राजनीती में अभी आए हैं, उन्हें उनकी पार्टी के लोग संजय गांधी बनाने की पूरी कोशिश कर रहे हैं, पर वे बन नहीं रहे हैं, न बनेंगे उनका चरितर दूसरे किस्म का है, साधो, कहते हैं, नया मुल्ला ज्यादा नमाज पढ़ता है, यानि नया होने के कारण उसका विश्वास खुदा में ज्यादा होता है, आगे चल कर वह मुल्ला जब घिज जाता है, तब नमाज को रस्म मानता है, खुदा है तो होने दो, साधो, कॉंग्रेस के राजनीतिक दाउं पेंच छोड़ो, तो राजीव गांधी कुछ मौकों पर सही और समझदारी की बातें कहते हैं, भोपाल में पत्रकारों के समेलन में उन्होंने कहा, अखबार राजनेताओं के भाशन ज्यादा चापते हैं, दूसरी सांस्कृतिक, वैज्यानिक, सामाजिक गती विधियों के समाचारों की अवहेलना करते हैं, साधो, बात राजीव गांधी ने काफी ठीक कही, मगर उस रैली में नारा लग रहा था, उत्तरदक्षिन राजीव गांधी, पूरपश्चिम राजीव गांधी, समर्थक, चाटुकार, चापलूस, पार्टी वाले तो राजीव को चारों दिशाओं में व्याप्त भगवान बना रहे थे, क्योंकि आगे चुनाव टिकेट वही देने वाले हैं, संजय थे तो नारे लगाये जाते थे, देश की नेता इंदिरा गांधी, युवकों के ने साधो, सवाल राजीव गांधी से ये है कि उत्तर दक्षिन, पूरब पश्चिम राजीव गांधी का समाचाल अकबार चापी या ना चापी? यदि ना चापी तो खुद राजीव गांधी बुरा मानेंगे, इधर अकबार के मालिक संपादक को डांटेंगे कि आप हमारे स संबंध खराब करा रहे हैं सरकार से. साधो, राजनेता प्रचार पर जिन्दा रहते हैं. बड़े से लेकर मध्यम और छुट भईया नेता तक रोज अपना नाम अकबारों में चपाना चाहते हैं. वे भाशन देते हैं, बयान जारी करते हैं. कभी एक दो किलोमेटर की मालिक से कहते हैं, इनके समर्थक अखभार तै हैं. साधो, दूसरी बात यह है कि फिल्मी हीरो हीरोईन के बाद सबसे मनोरंजक इस देश के नेता ही हैं. सबसे हास्यासपद रोल और सबसे मजेदार बात यही करते हैं. कितने नेता हैं, जो अगर फिल्मों में मस्खरे का र तो विश्व विध्यात होते चरंड सिंग और जग जीवन राम जैसे बुजुर्ग नीता जो मनुरंजक बाते कहते हैं वैसी कोई फिल्मी कॉमीडियन भी नहीं कहता लोग इंतजार करते हैं कि आज बाबुजी और चौधरी साहब क्या बोलते हैं पाठकों को इस मनुरंजन से वंचित कैसे कर सकते हैं मुसीबत छोटे शहरों से क्षेत्रिय अखबार निकालने वालों की है स्थानिय विदूशक नेता तो संपादकों को हर कहीं सड़क पर मिल जाते हैं और शिकायत करते हैं हमारा समाचार नहीं छापा आपने इनसे कोई पत्रकार कैसे बचे साधो ये बात सही है कि भारतिय आदमी राजनीती की सबसे कम समझ रख कर भी राजनीती में सबसे अधिक दिलचस्पी लेता है अमरीका, फ्रांस, रूस के लोग राजनीती में इतनी दिल्चस्पी नहीं लेते मगर भारतिय पाठकों को अखबार खोलते ही राजनीती चाहिए मगर राजनीती की समझ गौमाता, गंगाजल, मस्जिद, मंदिर, गुरुद्वारे से बनती है सैधान्तिक राजनीती बहुत कम लोग समझते और अपनाते हैं ज्यादा लोग नेताओं की देश व्यापी नाटक मंडली के अभिनय में दिल्चस्पी लेते हैं साधो मेरे सामनी दो अच्छे स्तर के क्षेत्रिय पत्र पड़े हैं एक में पहले प्रिष्ठ पर ग्यानी जैल सिंग, इंदिरा गांधी और यासर अराफात हैं लंबा समाचार मुख्य मंत्री की पद्यात्रा का है बाकी नहरु की जन्मतिती के आयोजनों के समाचार हैं ये समाचार भीतर के प्रिष्ठों पर भरे पड़े हैं ये मौके होते हैं गांधी जैन्ती, नहरु जैन्ती, जब छोटे छोटे बौडम नेता जिनका विश्वास दोनों में नहीं है दोनों को अच्छे आचरण का सार्वजनिक सर्टिफिकेट देते हैं कहते हैं हमें गांधी और नहरु के बताए मार्ग पर चलना चाहिए यानि हम नहीं चल सकते क्योंकि हमारे एक पाउ में स्वार्थ का और दूसरे में बेईमानी का काटा गड़ा है इन नेताओं के सुभाशित छपेंगे ही वरना ये परेशान कर देंगे साधो एक प्रिष्ट क्रिकेट को समर्पित है कहीं न कहीं टेस्ट मैच होते ही रहते हैं कपिल देव और अकावसकर वगेरा भारतिय क्रिकेट के लिए बहुत जरूरी हैं इधर नई दिल्चस्पी पैदा हुई फिल्म अभी नेत्रियों का क्रिकेट खिलाडियों के पीछे भागना कभी सबसे दिल्चस्प समाचार होता था जीनत अमान का इमरान खान के पीछे भागना बस शादी होने ही वाली है अब जहीर अब्बास के पीछे रीना रोय पड़ी हुई है ये जान बूच कर प्रचार के लिए होता है ढलती सेकंड ग्रेड अभी नेत्रियां अपने बारे में खुद इन कांडों को फैलाती है इसके बाद पाठकों को चाहिए बलातकार अफहरन प्रेमी से मिलकर पती की हत्या अपराध ही क्यों बड़े आदमियों की कलंक कथा भी चाहिए इनके बिना पाठक का मन नहीं भरता सवेरे किसी स्त्रीके बलातकार का रसीला विवरन पढ़ ले तो दिन भर आदमी दफ्तर में मन लगाकर काम करता है यह रुचि किसने पैदा की? अखबारों ने अपराधों के प्रती खास कर यौन अपराधों के प्रती रुचि पैदा की धीरे धीरे यह पाठकों की जरूरत हो गई और अखबार की मजबूरी ये परस पर क्रिया प्रक्रिया है अब हालत ये है कि कोई अख़बार अगर अपराध खास कर यौन अपराध के चटकीले समाचा न दे तो उसकी ग्राहक संख्या घटती जाएगी धन्धा चौपट हो जाएगा अब हाल ये है कि सिर्फ अपराध की पत्रिकाई निकलती हैं और लाखों बिकती हैं फौजदारी वकीलों की फाइलों से कई लोग प्रियल लेखक हो गए हैं और खुब कमाते हैं साधो फिर जरूरी है राशी फल भविश्य अखबार बिकने के लिए भविश्य फल जियोतिशी द्वारा बनाया गया जरूरी है ये सब छूटा होता है ये अवैग्यानिक है मगर जियोतिशी कह दे कि तुम्हें शनी लगा है तो वहां आदमी घबराहट में गल्तियां कर के खुद ही शनी लगा लेगा और जिंदगी खराब कर लेगा साधो अब बताओ भाभा अनु अनु संधान केंदर में क्या हो रहा है इसमें किसी को क्या मतलब विज्यान से संस्कृती से क्या मतलब मगर हालत इतनी खराब है नहीं मेरे पास के अखबार में ही अंतरिक्ष विज्यान पर लेग है सांस्कृतिक उत्सव का भी विवरण है शुरुताओं ये लेग हरी शंकर परसाई ने 28 नवंबर 1983 में लिखा था उमीद है ये कहानिया आपको पसंद आ रही होंगी मेरे चानल पर आने के लिए और इन कहानियों को सुनने के लिए धन्यवाद